नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Samsung A70s mobile में आप यहाँ पे Language Change कैसे कर सकते हैं अपने डिवाइस की। तो यहाँ पे फ़ोन की पूरी Language Change करने के लिए आपको चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऐसे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको जर्नल मैनेजमेंट पे चले जाना है। और यहाँ पे जाने के बाद आपको सबसे ऊपर लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद आप देख सकते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में अभी आपका फ़ोन चल रहा है। तो यहाँ पे आपको ऐड लैंग्वेज पे क्लिक करना है और यहाँ पे कोई भी लैंग्वेज आप ऐड कर लेंगे अपने हिसाब से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रॉल करके काफ़ी सारी लैंग्वेजेस देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पे आपकी जो लैंग्वेज है उसे आप चूज़ कर लेंगे इस टाइप से और यहाँ पे आप इसको सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देंगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये वाला लैंग्वेज आपका सेलेक्ट हो चुका है। और इसके बाद यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे, सॉरी इस पर क्लिक करेंगे, जो चीज़ आपको निकालनी है यहाँ से हटानी है तो यहाँ पे आप इस पर क्लिक करके इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक कर देंगे। तो एक लैंग्वेज मैंने यहाँ से डिलीट कर दी है, ठीक है। और जो लैंग्वेज आपकी बचेगी यहाँ पे उसी लैंग्वेज में आपका फ़ोन जो है चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं इस टाइप से। तो इस टाइप से आप यहाँ पे लैंग्वेज की सेटिंग कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।